हे गाईस स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि किस प्रकार हम अपने लैप्टोप या कम्पूटर की डिस्प्ले की कला टोन चेंज कर सकते हैं और डिस्प्ले को और भी वाइब्रेंट बना सकते हैं तो चलिए दोस्तों वीडियो को सुरू कर लेते हैं दोस्तों वीडियो में हम दो तरीकों को जानेंगे पहले वाले तरीके से हमां RGB को तो सेट करी सकते हैं साथ में saturation को भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं अब चलिए दोस्तों देख लेते हैं पहले वाले तरीके को इसके लिए दोस्तों हमें अपने mouse के right बटन को click करना है और इसके बाद यहाँ नीचे यह जो graphics properties यह इसे double click करके open करना है open करने के बाद general settings में जाना है general settings में जिसेगी आप देख सकते हैं मेरे इस laptop की display full HD सेट है आपके PC में यह कमिया ज़्यादा हो सकती है आपको इसमें highest available resolution सेट रखना है और इसी प्रकार refresh rate भी highest सेट रखना है अब color settings में यहाँ आप देख सकते हैं red, green, blue, तीनों color यहाँ show रहे हैं हमें red और blue color को as it is रहने देना है और green color को थोड़ा कम करना है इसे 47 कर देते हैं दोस्तों जैसे कि आपने देखा हमने जैसे ही green color को 47 की है हमाई display में जो yellow tone थी वो अब natural हो गई है अब इसके बाद दोस्तों हमें advance में जाना है और second number पर यह जो saturation है इसे 10 के आसपास बड़ा देना है इससे हमाई display के जो colors हैं वो vibrant हो जाएंगे और हमाई display एकदम सांदार लगेगी अब सारी settings हो जाने के बाद इससे apply कर देना है अब दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं डिस्प्ले की जो color tone है वो natural हो गई है और colors एकदम पंची लग रहे है अब चलिए दोस्तों देख लेते हैं दूसरे तरीके को इसके लिए दोस्तों सबसे पहले हमें search में जाना है और control panel सर्च करना है सर्च करने बाद इस control panel को open करना है open करने के बाद इस color management वाल अप्सन पर double click करना है इसके बाद हमें advanced में जाना है और नीचे ये जो calibrate है इसे open कर लेना है अब इसके बाद हमें simply next next करते जाना है दोस्तों अगर हम brightness, contrast वगेरा भी set करना चाते हैं तो वो भी यहां से कर सकते हैं अब दोस्तों इस adjust color balance वाले page में आजाने के बाद इस green color को थोड़ा कम कर देना है जिससे कि हमाँ display की जो color tone है वो yellowish ना रहे और एकदम natural हो जाए अब दोस्तों simply हमें finish पर click कर देना है और सारी windows को close कर देना है अब जैसे कि आप देख सकते हैं इस वाले तरीके से भी display की जो color tone है वो natural हो गई है इस प्रकार इस वीडियो में हमने दो तरीकों से PC या laptop की display के colors को set करना जाना तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आये तो इस वीडियो को like और share कीजिए और ऐसे interesting वीडियोज को देखने के लिए अपने भाई की चनल VL Technical को subscribe कर घंटी बजा दीजिए वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद